इस सदन में अंग्रेजोन को याद किया गया अब राजा महराजाओं को अंग्रेजों के साथ जहरा नाता रहा था उस समय तो अम मैं जरब पूठना चाहता हूँ कि अंग्रेजों से कौन इंस्पाइड था मैं तो ये तो नहीं पूछूंगा कि कॉंग्रेस पार्टी को जन्म किस ने दिया था ये तो मैं नहीं पूछूंगा आजादी के बाद भी देश में गुलामी की मानसिक्ता को किस ने बढ़ावा दिया अगर आप अंग्रेज़ों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों की बनाई दंड सहीता पिनल कोड आपने क्यों नहीं बड़ली आधनिय सभापती जी अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों के जमाने के सैंकडो कानून क्यों चलते रहे आप अगर अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो लाल बत्ती कल्चर इतने दसों को बात भी खुआ चलता अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो भारत का बजेट शाम को पाँच बजे इसलिए आता था क्योंकि British Parliament का सुबह शुरू होने का समय होता था ये Britain की Parliament के समय के अनुकोल शाम पांच बजे बजेट की परंपरा क्यों चलाई रखी थी आपने कौन अंग्रेजों से इंस्पायर था अपर आप अंग्रेजों से प्रेजित नहीं थे तो हमारी सेनाओं के चिनों पर आज भी गुलामी के प्रतीक अब तक क्यों बने हुए थे हमें इसके बाद एक हटा रहे हैं अगर आप अंग्रेजों से प्रेजित नहीं थे तो राजपत को करतव्यपत बनने के लिए मोजिता इंतजार को करना प्रादा अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंडमार और निकोबार इन विप समुहों पर आज भी अंग्रेजी सब्ता की निशान क्यों लटके पड़े थे अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो ये देश के सेना के जवान देश के लिए मन मिठते रहे लेकिन देश के जवानों के सम्मान में एक बोर मेमोरिल तक आप बना नहीं पाये थे जो नहीं बनाया अगर आप अंग्रेजों से इंस्पायर नहीं थे प्रभावित नहीं थे तो भारतिये भाशाओं को हीन भावना से क्यों देखा तो भारत को मदर दिमोकरसी बताने में आपको कौन रुकता था आपको कौम हैसुस नहीं हुआ कि दुनिया में आधनीय सभापती जी मैं सेंक्रों उदहार दे सकता हूँ कि आप किस प्रभाव में काम करते थे और देश को सुनते कि सारी बात है याद आने वादी कि आप कि आपको कि आपको वादी बात रालेघवच quello जडियति, आने चाठाव आने में खाद watch in Всhou다 कि अचल मैं को आपको कि याजरे वादी की एस बात रसका कि उनका किएंगा उन्ना है याप या सकता हुआ प्रभाव सकता हुआ सकता है ईपके हैं